दो तीन लोग जो ये लाल रंग का चल रहा है कि यही ये पीएम वाला जो है ये आप देख सकते हैं अलग अलग फॉर्मेट में। अब इसमें वीडियो नहीं है देखिए चाल देखिए कैसे अब ये आपकी स्क्रीन पर आएगा इसमें वीडियो नहीं है और ये जाएगा अच्छा ऐसा कहा है रवीश कुमार ने?
बिल्कुल हाँ हाँ।
हाँ लोग फिर वो गाली देने लगेंगे और ये सारा शुरू होगा। जैसे मुझे बहुत सारे फ़ोन आ रहे हैं सुबह से और वो गालियाँ दे रहे हैं और ट्रोल कर रहे हैं ठीक है?
ये स्क्रीन पर ये जो रवीश पर फेक न्यूज़ ये रखी है क्योंकि नहीं तो ये लोग स्क्रीनशॉट लेके मैं आपको बता रहा हूँ बोले अरे ये तो ऊपर से दिखा रहे थे ये तो दोबारा दिखा रहे थे ये दिखा रहे थे हाँ ये ये जाएगा।
हाँ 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 फिर वो भी चला देंगे। हाँ वो भी चला देंगे उसको ऊपर से दिखा देंगे। तो ये एक कोई है मानसी सिंघानिया साहब हैं वी सपोर्ट नरेंद्र मोदी.
हम्म
अब ये चला रहे हैं अब बताएँगे मोदी जी के बारे में लेवल बनाओ पहले कि कोई तुम्हें सुन पाए।
हाँ बिल्कुल।
तो फ़ायदा ही होगा।
<laughs>
तो ये एक बहाना बना लिया है कि मुझे लेकर आप सिंबल बना दीजिए। तो सबने अपना विपक्ष का काम मुझे आउटसोर्स कर दिया है कि बड़ा अच्छा है ये बोल रहे हैं।
हाँ।
तो उसी तरह से दूसरे तरफ़ के लोग हैं इसका एक इकोनॉमिक हिस्सा भी है।
हम्म
ये यूट्यूब पे जो लड़का डाला है आ, वो उससे पैसा भी कमा गया वो।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
झूठ तो फैलाए फैलाया वो पैसा कमा गया। तब जाके सुबह मैंने लिखा और तीन चार लोग लगे हुए हैं एक ही विचारधारा के लोग लगे हुए हैं और उनको पता है कौन लोग हैं।
रवीश कुमार इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। मैं एक चीज़ साफ करना चाहता हूँ कि मैं एनडीटीवी इंडिया के मैनेजिंग एडिटर के तौर पे रवीश यहाँ पे कोई सफाई देने नहीं आया, ये मैं साफ करना चाहता हूँ। कोई सफाई नहीं दे रहे हैं हम। जो रवीश ने वहाँ पे प्रेस क्लब में कहा था या वायर के इंटरव्यू में कहा था उस पर वो कायम हैं और वो एनडीटीवी इंडिया भी उनके साथ कायम हैं। लेकिन रवीश ने आज फेसबुक पर एक पोस्ट लगाया, ये सब जो चालाकी चल रही है यहाँ पे, जो यहाँ पे चाल चाल चलाए जा रहे हैं और जो धमकियाँ दिए जा रहे हैं रवीश कुमार को, मैं चाहता हूं कि रवीश वो पूरी फेसबुक का पूरा पोस्ट पढ़ के सुनाए आप लोगों को, क्योंकि हम सफाई देने यहाँ पर नहीं आए हैं। रवीश, ये मैं पहले कहना चाहता हूँ लोगों को। बोलिए सर।
शुक्रिया अनिंद्यो निधि मनोरंजन। ये एक और पोस्ट में दिखाता हूँ मेरे नाम से आई सपोर्ट नमो है। इसने ट्वीट किया है कि रवीश कुमार तर्क करते हैं कि इकतीस फ़ीसदी वोट पाने वाला पीएम जननेता नहीं हो सकता है। हाँ लेकिन दो परसेंट की व्यूअरशिप वाले रवीश खुद को जनता का पत्रकार समझते हैं। तो ये ये आप देख सकते हैं कि यहाँ से इस तरह का बहुत मेरे खिलाफ इस्तेमाल होता है कि जैसे मैंने प्रधानमंत्री की आलोचना कर दी।
एक बार ये दिखा दीजिए। हाँ
एक तो आ, हाँ एक तो अगर आप प्रधानमंत्री की आलोचना नहीं करते तो इसका मतलब है कि कुछ गड़बड़ है।
हम्म एक बार वो कैमरा के पास ले ले जाते हैं। हाँ हाँ हम्म
प्रधानमंत्री की आलोचना करनी ही चाहिए हाँ इसमें कोई समस्या नहीं है।
और ऊपर से आपने कहा कि
लेकिन ये बात मैंने नहीं कही कि वो प्रधानमंत्री नहीं है या जन नेता नहीं है ये बात मैंने नहीं कही।
आपने इसका उल्टा कहा, आपने उसका उल्टा कहा, आपने कहा कि पूरा ये नहीं है कि उनको कुछ कम मिला है, उनको भरपूर सपोर्ट मिला है।
उल्टा कहा। हाँ उनको भरपूर वोट मिला है। तो ये इस तरह से ये लोग चलाते हैं और ये ये एक ऐसा माहौल बना रहे हैं कि कोई अवतार हुआ है जिसकी हमें आलोचना नहीं करनी है। हाँ तो मैं नहीं मानता कोई अवतार हुआ है मैं उसकी आलोचना करूँगा।
मैं इसमें एक चीज कहना चाहता हूं कि जब रवीश रवीश की रिपोर्ट करते थे, सुनील ये दिखा रहे हैं अभी, सुनील सैनी हमारे सुनील को मैं बोलूँगा थोड़ा सा रुक जाए फिर से हम पूरा पढ़ के सुनाएँगे।
हाँ।
लेकिन रवीश जब रवीश की रिपोर्ट करते थे यूपीए के टाइम पे तब उन्होंने जाके एक स्टोरी किया था मिड डे मील पर। जब वहाँ ने उन्होंने जाके एक स्कूल में कहा था कि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह यहाँ पर आके खाकर दिखा दे।
दिखा दें इसको। तब यही लोग मेरे लिए ताली बजाते थे।
उस टाइम भी ये सारे ट्रोल आपके सबसे बड़े भक्त होते थे।
किसी ने उसका निकाला भी है कि जो लोग पहले आ, मेरी तारीफ़ करते थे वो अब आलोचना करने लगे हैं।
हाँ।
असल में हुआ क्या है निधि की विपक्ष तो खत्म कर दिया गया है आयकर और सीबीआई और खुद अपनी करनी की वजह से भी। उनमें बहुत सारी समस्याएँ हैं विपक्ष में। तो जो भी हाँ तो और क्या चाहिए?
दिग्विजय सिंह है विपक्ष में और क्या चाहिए आपको?
तो मतलब और उनको फ़ायदा ही होगा।
और क्या चाहिए? हाँ।
तो ये एक बहाना बना लिया है कि मुझे लेकर आप सिंबल बना दीजिए। तो सबने अपना विपक्ष का काम मुझे आउटसोर्स कर दिया है कि बड़ा अच्छा है ये बोल रहे हैं।
हाँ।
तो उसी तरह से दूसरे तरफ़ के लोग हैं इसका एक इकोनॉमिक हिस्सा भी है।
हम्म।
ये यूट्यूब पे जो लड़का डाला है आ, वो उससे पैसा भी कमा गया वो।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
झूठ तो फैलाए फैलाया वो पैसा कमा गया।
हम्म।
तब जाके सुबह मैंने लिखा और तीन चार लोग लगे हुए हैं एक ही विचारधारा के लोग लगे हुए हैं और उनको पता है कौन लोग हैं। तो मैंने लिखा इस और ये एक पैटर्न है अनिंद इसको समझने की ज़रूरत है दर्शकों को भी क्या हो रहा है। मैं लिख रहा हूँ कि मैंने प्रधानमंत्री के बारे में ऐसा नहीं कहा। अफवाहों का तंत्र इतना व्यापक हो चुका है कि खंडन का भी अब कोई मतलब नहीं।
हम्म।
पैटर्न यह है कि आपकी जो बात सत्ता को चुभ रही हो उसी के समानांतर सुपर इंपोज हाँ एक तस्वीर के ऊपर दूसरी तस्वीर उसी के समानांतर एक नई बात की छवि तैयार की जाए जिससे चुपकर लोग आपसे नाराज़ हो जाएँ मुझसे ही नाराज़ हो जाएँ हाँ।
हम्म। हम्म। बिल्कुल हाँ बिल्कुल।
ज़ाहिर है ऐसा बोला नहीं है वरना वीडियो होता उसका।
हम्म।
भाई लोग मेरे नाम से चला रहे होते कि मैंने प्रधानमंत्री को गुंडा बोला है हा? जो कि मैंने नहीं बोला है।
हम्म हम्म हम्म।
मैंने ऐसा बोला नहीं पर उससे किसी को क्या? व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के कबाड़ में ठेलते जाओ।
हम्म।
सो भाई लोग ठेल रहे हैं जो मर्ज़ी आ रहा है। पैटर्न इसलिए कहा ताकि पाठक आ, ये जो दधीच ने इस्तेमाल किया मैं नहीं चाहता पर मैं करता हूँ कुतिया कुत्ते की मौत मर गई हाँ?
बाद में उन्होंने कहा शायद कि मेरे कॉलोनी में कोई कुतिया मर गई थी लेकिन एक गड़बड़ उनका हो गया उन्होंने जो हाँ हाँ हाँ।
हाँ। को जो लोग जो लोग पालते हैं वो बहुत अपने पालतू से प्यार करते हैं। जो लोग गाय पालते हैं मैं गाय पालता था बचपन में तो जीप पर निनाय हो जाता था ना तो रगड़ती थे हाथ से दवा रगड़ते थे कि एक दिन जब वो नहीं खाती थी तो मन मेरा मन नहीं लगता था।
हम्म हाँ हाँ। हम्म हम्म
तो ये ना समझे कि वही एक्सपर्ट है हमें भी आता है बहुत सारा।
हम्म। नहीं लेकिन उनका एक comment रह गया था बेचारे का नीचे जो ऑल्ट न्यूज़ ने निकाल के दिखा दिया।
हाँ। जो कुत्ते पिल रहे हैं और हाँ रखा था।
हाँ नहीं बाद में उन्होंने वहाँ पे गौरी लंकेश का भी नाम रखा था वो ऑल्ट न्यूज़ ने दिखा दिया था।
तो ये लिखा कि पैटर्न इसलिए है ताकि पाठक कुतिया कुत्ते की मौत मर गई वाक्य और उसे कहने वाले समाज पर जिसकी निंदा रविशंकर प्रसाद ने की है अपनी जायज़ प्रतिक्रिया भूलकर मुझे लेकर बिज़ी हो जाए।
हम्म हम्म हम्म।
ठीक है कि अब ये इसने ऐसा क्यों बोला मेरे प्रधानमंत्री को?
बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
याद है एक बार प्रधानमंत्री ने कहा था कि मीडिया हेडलाइन बनाता है कि बीएमडब्ल्यू कार ने दलित को कुचला।
हम्म हम्म।
ठीक? यही काम यहाँ इस बार हुआ है जो पीएम ने कहा है।
बिल्कुल हाँ।
ये पैटर्न मैं बता रहा हूँ।
हम्म
आप बीएमडब्ल्यू एक्सीडेंट की सारी खबरें सर्च कीजिए कहीं आपको नहीं मिलेगा कि बीएमडब्ल्यू कार ने दलित को कुचला।
हम्म। हाँ।
लेकिन वो तो कहेंगे मेरा मतलब ये नहीं था मीडिया गलत हेडलाइन बनाता है।
हम्म।
मगर अगर किसी दलित को मैंने लिखा है कि कार को क्या पता ये करें, लोगों को पता लगा कि सही बात है, मगर ये इमेज की मिक्सिंग थी, सुपर इंपोजिंग थी। मैंने इस बारे में तब नई सड़क डॉट ओ आर जी पर लिखा था, आप पढ़ सकते हैं। दो अलग अलग घटनाओं की रिपोर्टिंग को मिलाकर एक नया तथ्य गढ़ा गया जो कि झूठ था, जो प्रधानमंत्री ने कहा था कि बीएमडब्ल्यू ने दलित को कुचला।
हम्म।
बीएमडब्ल्यू कार की दुर्घटना की रिपोर्टर रिपोर्टिंग में कभी भी दलित नहीं लिखा गया है। जरूर जहाँ दलित को घोड़े पर नहीं चढ़ने दिया गया वहाँ दलित नहीं लिखेंगे तो क्या लिखेंगे?
हाँ बिल्कुल।
क्या राजू को घोड़े पर नहीं चढ़ा दिया गया, चढ़ने दिया गया, इसका कोई मतलब है?
हाँ हाँ।
इसका कोई मतलब नहीं।
हम्म हम्म ना।
तो दलित ही लिखेंगे, क्योंकि आप जातिगत कारण से एक जाति के समूह ने उसको घोड़े पर नहीं चढ़ने दिया।
बिल्कुल। वो पहले होता था ना member of one community fought another community
हाँ, yes. अब मैं आगे लिखता हूं कि इसलिए ऐसे बयान दिए जाते हैं ताकि यह कहने की गुंजाइश बची रहे कि आप बात को समझे नहीं, मगर मेरा मतलब वो नहीं था कि आड़ में इमेज के सहारे तर्क गढ़ने की कोशिश की गई। ये एक मनोवैज्ञानिक रणनीति के तहत किया जाता है। यही कोशिश मेरे नाम से प्रधानमंत्री को गुंडा कह, गुंडा कहना जोड़कर की जा रही है। पहले किसी ने यूट्यूब पर मेरे ही भाषण का कैप्शन लगाया, अब व्हाट्सएप पर इसे चलाया जा रहा है। मैंने ऑनलाइन जगत के एक हिस्से को गुंडा और हत्यारा जरूर कहा है। प्रधानमंत्री के लिए कभी ऐसे शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। जो भी मुझे बदनाम करने के लिए ऐसा कह कर रहा है वो लोगों को प्रधानमंत्री को देखने का एक नजरिया दे रहा है और पैसा भी कमा रहा है।
हम्म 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 हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
यूट्यूब में वो पैसा कमा रहा है, फोकट का नहीं है, उन्हीं का अपमान कर रहा है। मैंने इस तरह के काम करने वालों को गुंडा कहा है, अभी भी कह रहा हूं, ना कि प्रधानमंत्री को। आखिरी है, प्लीज नेताओं के इतने भी काम मत आइए। हमने देखा है 20 साल की पत्रकारिता में, समझिए आपसे झूठ फैलवाकर आपका इस्तेमाल हो रहा है। तुम उनके लिए यूज एंड थ्रो कलम से ज्यादा कुछ भी नहीं। जब इस्तेमाल के बाद फेंक दिए जाओगे तो वहीं मिलोगे जहाँ तुम्हारा फैलाया हुआ कचरा जमा है। लगता है आईटी सेल ने तुम्हें यह हमला करने की जिम्मेदारी दी है। और मैंने दो तीन लोग जो ये लाल रंग का चल रहा है कि यही ये पीएम वाला जो है, ये आप देख सकते हैं अलग अलग फॉर्मेट में। अब इसमें वीडियो नहीं है, देखिए चाल देखिए कैसे अब ये आपकी स्क्रीन पर आएगा, इसमें वीडियो नहीं है और ये जाएगा।
बिल्कुल हाँ
अच्छा ऐसा कहा है रवीश कुमार ने, हाँ लोग फिर वो गाली देने लगेंगे और ये सारा शुरू होगा।
हाँ।
जैसे मुझे बहुत सारे फोन आ रहे हैं सुबह से और वो गालियां दे रहे हैं और ट्रोल कर रहे हैं, ठीक है, हाँ
ये स्क्रीन पर ये जो रवीश पर फेक न्यूज़ ये रखी है क्योंकि नहीं तो ये लोग स्क्रीनशॉट लेके मैं आपको बता रहा हूँ बोले अरे ये तो ऊपर से दिखा रहे थे ये तो दोबारा दिखा रहे थे ये दिखा रहे थे हाँ ये ये जाएगा।
हाँ हाँ फिर वो भी चला देंगे, हाँ वो भी चला देंगे, उसको ऊपर से दिखा देंगे। तो ये एक कोई है आ, मानसी सिंघानिया साहब हैं, वी सपोर्ट नरेंद्र मोदी।
हम्म
अब ये चला रहे हैं, अब बताएंगे मोदी जी के बारे में लेवल बनाओ पहले कि कोई तुम्हें सुन पाए।
हाँ बिल्कुल।
तो ये ऐसा है कि मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, आलोचना करनी चाहिए और आज के समय में सचमुच जिगरे का काम है उनकी आलोचना करना, क्योंकि आप कीजिए नहीं तो तरह तरह के समर्थकों को लगा के आप, हाँ चाटुकारी गोदी पत्रकारिता जिसे मैं कहता हूं, तो वो ये उनका ये सपना मैं पूरा नहीं होने दूंगा कि मुझसे चमचागिरी करवा लेंगे।
चाटुकार पत्रकारिता के बीच में चाटुकार पत्रकारिता के बीच में।
वो चाहे जिसको जो करना है, जितनी भीड़ लगानी है लगा लें, मेरा मेरे से वो सपना किसी का पूरा नहीं होने वाला है।
एक और चीज़ अब देखिए चाटुकार पत्रकारिता ऐसा हो गया है चाटुकार पत्रकारिता कि बिहार में आप जानते हैं कि कल एक पत्रकार को
बिल्कुल
हाँ
लूट के वक्त गोली मारी गई।
हम्म
बच गए शायद वो उनको कम से कम अटेम्प्ट टू मर्डर था जो शायद एनडीटीवी ने सबसे पहले ब्रेक भी किया।
किया था जी।
उसके बाद मैंने देखा कि बहुत सारे चाटुकार पत्रकार बोल रहे हैं कि ये सिलेक्टिव आउटरीच है।
हम्म।
वहाँ पे पत्रकार को गोली मार गई गौरी लंकेश में आप लोग क्यों नहीं कैंडल लाइट विजिल कर रहे हैं? तो लूट में गोली चलाई गई और एक औरत जो लड़ती थी आप उनके साथ हो ना हो वो अलग बात है।
सिस्टम से।
हुँ?
नहीं, वेद प्रताप वैदिक ने बड़ा अच्छा लिखा है कि मान लेते हैं कि वो नक्सलियों की समर्थक थी, मान लेते हैं कि वो ऐसा कर रहे हैं। क्या लिखने की सजा किसी की हत्या हो सकती है क्या?
बिल्कुल।
वेद प्रताप वैदिक वो पत्रकार हैं जो उन्होंने उनको सपोर्ट किया था कि हाँ इनको प्रधानमंत्री बनना चाहिए, लेकिन वो कभी आलोचना से तो नहीं डरते।
हमें देखिए ये ताकि हम आलोचना करते रह सके इसलिए हमें ब्रेक लेना पड़ेगा ताकि हमारे पास भी ये आलोचना कर।
हाँ।